ये मॉडल हमने लाइट बॉक्स से निकाला है, आप भी यहाँ से ले सकते हैं। देखिए ये मॉडल है डेमो हेड फीमेल के नाम से। आप डबल क्लिक करोगे तो मॉडल आपके सीन में ऐड हो जाएगा। तो बेसिकली आज हमें क्या करना है, इस सब टूल के अंदर एक ऑप्शन आता है Extract का। आज हमें इसको देखना है कि इससे हम क्या कर सकते हैं। तो जैसा कि इसमें नाम है Extract का, ये क्या करता है, किसी पहले से प्री डिफाइंड जो पहले से हमारे पास में मॉडल है उसी के मॉडल को यूज़ करके आ, उसी के शेप में एक नया मॉडल, एक नया सब टूल जनरेट करता है। ठीक है, देखते हैं कैसे। तो अब पहले देख लेते हैं, यहाँ पर ये ये हमारा हेड है और इसके अंदर की ये आंखें कुछ बनी है, इस लेयर की ज़रूरत है नहीं, इसको हम डिलीट कर लेते हैं यहाँ से आ, ओके करके। यस, अब मेरे पास एक ही लेयर बनी है इस फेस की। तो अब हमें करना क्या है, नीचे जाना है, इसी सब टूल के पैनल में Extract का एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन को यूज़ करना है। तो ये ऑप्शन अभी यूज़ नहीं होगा। इस ऑप्शन के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि हमें मास्किंग करनी पड़ेगी अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर। तो अब मास्किंग कैसे करनी है, तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस को आपको प्रेस करना है और मास्क करते हैं। तो देखिए जैसे ही कीबोर्ड प्रेस करेंगे, यहाँ पर देखिए ये कैसे चेंज हो रहा है। तो ये ब्लैक कलर का एरिया जो आ रहा है ये मास्क एरिया है। तो हम कंट्रोल प्रेस करके अपने कीबोर्ड के, अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर हम जब इसको चलाएंगे पॉइंटर को, अपने कर्सर को, तो ये देखिए ब्लैक ब्लैक सा ऑब्जेक्ट कन्वर्ट हो रहा है। And this is called masking. तो कंट्रोल प्रेस करके आप क्या कर सकते हो, अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर मास्क क्रिएट कर सकते हो। तो जैसे ही हमने मास्क क्रिएट किया तो इसका काफ़ी सारा एरिया जो है वो ब्लैक में कन्वर्ट हो रहा है। यहाँ पर भी हम कर सकते हैं कंट्रोल के साथ में ये इस तरह से, आ, और भी यहाँ पर पीछे। तो बेसिकली हम इसके हेयर बनाने जा रहे हैं। तो पहले से एक शेप हमारे पास अवेलेबल है आ, इसके हेड का, उसी को यूज़ करके हम हेयर बनाने वाले हैं। तो हमने सिलेक्शन कर लिया, आपको सिलेक्शन में ध्यान रखना होगा, सिलेक्शन जैसा होगा वैसे ही आपका ऑब्जेक्ट जो है क्रिएट होगा। तो हम कंट्रोल प्रेस करके फिर से इसको नीचे तक ला रहे हैं। ये यहाँ पर कुछ एरिया रह गया है, इसको भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर एरिया कुछ हटाना है, कुछ एक्स्ट्रा हो गया, तो आप कंट्रोल के साथ ऑल्ट बटन को प्रेस करेंगे और फिर आप अगर इसको चलाएंगे तो वो डीसिलेक्ट होगा, अनमास्क्ड हो जाएगा। आ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एरिया ले सकते हैं यहाँ पर। तो जैसे आप मास्क बनाते हो आपका ऑब्जेक्ट दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, एक मास्किंग एरिया, एक अनमास्किंग एरिया। तो जो Extract टूल है ये अनमास्क एरिया में काम नहीं करेगा, मास्क एरिया में काम करेगा। तो अभी आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर एक एक्स्ट्रा शेप आ गया है। ये एक इल्यूज़न है। ये देखिए जैसे आपने व्यू पोर्ट को थोड़ा सा चेंज किया वो गायब हो गया, फिर से आपको Extract करना पड़ेगा। तो एक्चुअली में ये क्या है, ये प्रीव्यू दिखाता है कि देखिए ये ऐसा निकल के आ रहा है। थोड़ा सा अगर रोटेट किया तो फिर से गायब हो जाएगा, फिर से Extract क्लिक करेंगे। अगर अभी आपने एक्सेप्ट कर दिया तो ये एक नया ऑब्जेक्ट बन जाएगा और यहाँ पर एक नई लेयर में ऐड हो जाएगा। ठीक है, आपको हम करके दिखाते हैं। जैसे हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया, ये देखिए यहाँ पर ये एक नया ऑब्जेक्ट बन गया है और यहाँ पर आप देखोगे ये ऐड हो गया है। तो इस फेस को अगर हम ऑफ करते हैं तो देखिए इतने ऑब्जेक्ट आपका अलग से बना हुआ है। ये अगर ये ऑब्जेक्ट आप नया बनाते तो बहुत सारा टाइम लगता है आपको बनाने में, इसीलिए Extract टूल का हमने यूज़ किया है यहाँ पर, जिससे हम जल्दी से अपने हेयर को क्रिएट कर पाएँ। तो हम फिर से यहाँ पर बनाने वाले हैं, इसलिए इस लेयर को डिलीट कर लेते हैं अगेन। इसमें ऑलरेडी मार्क्ड है पर एक्सेप्ट नहीं करना है, Extract करके आपको देखते रहना है। जब आपको लगे कि हाँ ठीक है अब होना चाहिए, फाइनल है, तो आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। इसके बगल में कुछ ऑप्शन आते हैं, यहाँ पर एक एस एस एम टी करके एक ऑप्शन आ रहा है सरफेस स्मूथ का, तो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू फाइव है। ये क्या करता है, ये इसके जो कॉर्नर होते हैं इसको स्मूथ करता है। देखिए अभी जैसा भी आ रहा है, अगर हम इसको ज़ीरो करते हैं यहाँ से, उसके बाद Extract करते हैं तो देखिए इसके कॉर्नर कितने रफ आ रहे हैं, राइट। तो ये स्मूथनेस जो है आप बढ़ा सकते हो कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग जितनी स्मूथनेस चाहिए। देखिए और स्मूथ हो गया है, तो यहाँ दस किया हमने। नीचे एक ऑप्शन आ रहा है थिक का, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू इसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू। थिक का मतलब ये होता है कि ये जो Extract होगा दूसरा सेव, ये देखिए इससे कितना ऊपर उठ रहा है, इसकी थिकनेस कितनी होगी। थोड़ा सा क्लोज करके दिखाते हैं, Extract करते हैं, ये देखिए कितना बाहर आ रहा है। तो ये थिकनेस अगर आप बढ़ाते हो, लेट्स कि हम इसकी वन करते हैं थिकनेस और उसके बाद Extract करते हैं, तो आप देखोगे मॉडल कितना ज़्यादा बाहर आ रहा है। तो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है उसके हिसाब से इसको सेट करना होगा। जैसे हमने कंट्रोल, आपको कंट्रोल प्रेस प्रेस करके रखना है, बस ये ध्यान रखना है। ये कंट्रोल के साथ में हमने ये इतना एरिया सिलेक्ट कर लिया। जो भी डिज़ाइन आपको बनानी है आप वैसे सिलेक्ट करेंगे कुछ इस टाइप से, और उसके बाद यहाँ पर नीचे चलना है, Extract करते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो आप देखोगे ये एक तीसरी लेयर इसने बना दी है यहाँ पर। इसको ऑफ कर देते हैं, कंट्रोल के साथ बाहर क्लिक करेंगे तो वो जो ब्लैक ब्लैक पोर्शन था वो गायब हो गया। तो थोड़ा सा जितना भी टाइम लगेगा उस टाइम को हमें यहाँ पर देना पड़ेगा, और जितना टाइम देंगे ये उतना और अच्छा होता चला जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा हमने ये बना लिया। कुछ और भी बना सकते हैं आप, इसके गले में भी कुछ बना सकते हो ऐसा आपको लगता है अगर।
तो हम कंट्रोल के साथ अब इस पर मास्क क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर हमें मास्क चाहिए था इस जगह पर, तो इस एरिया को हमने सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद यहाँ नीचे जाना है, Extract पे देखना है। अगर हमें लगता है कि ये सही है तो हमें Extract कर लेना, एक्सेप्ट कर लेंगे। एक नया मॉडल हमारे सामने फिर से बन गया। अब इसका आपको क्या करना है ये आपको डिसाइड करना है इस तरह से, दिस वन। तो अगर किसी का क्लॉथ भी बनाना है, बॉडी है उसका, जीन्स पहनाना है, टॉप पहनाना है, जो भी है, टी शर्ट पहनाना है, तो Extract टूल का यूज़ करके हम बहुत जल्दी उस पर काम कर सकते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, Extract टूल की प्रैक्टिस करना। अगले सेशन में नए टॉपिक के साथ आपको मिलेंगे। Thank you.